नमस्कार, आदाब, सलाम दोस्तों। हेयर ट्रांसप्लांट के इस सेशन में, इस वीडियो में एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, वीडियो को लाइक करना और हाँ, नीचे कमेंट देकर अपनी राय जरूर जाहिर करना। alopecia areata एक ऐसी कंडीशन जिसमें आपका hair loss बहुत सीवियर तौर पे होता है। आपके हेयर्स के ऊपर में गोल गोल राउंड राउंड शेप ले लेते हैं, यानी वहां से हेयर्स निकल जाते हैं और कुछ इस तरह की कंडीशन हो जाती है। इसे बोलते हैं alopecia areata. इसके बहुत सारे किस्में होती हैं, बहुत सारी टाइप्स इसकी होती हैं, जैसे कि alopecia areata, alopecia totalis. आज इस वीडियो में आपको हम ऐसे 5 होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में बताने जा रहे हैं जिसका इस्तेमाल करके आप इस तरह की कंडीशन से अपने आप को फौरी तौर पर बाहर निकाल सकते हो। alopecia areata की डिफिनेशन अगर मैं देना शुरू करूं तो शायद ये वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाए, इसलिए शॉर्ट में आपको मैं बता रहा हूं कि alopecia areata मेल्स और फीमेल्स दोनों पर ही इफेक्ट करता है और बहुत बुरी तरह से इफेक्ट करता है। alopecia areata hair loss की एक ऐसी कंडीशन है जहां पर आपके स्कैल्प के ऊपर में गोल गोल पैचेस बन जाते हैं। कहीं कहीं पे ये बहुत बुरी तरह से भी प्रभावित हो सकता है, यानी कि बाल्ड और गंजेपन तक को ये आपको बढ़ावा दे सकता है। जैसे जैसे ये बढ़ता जाता है वैसे वैसे आपका बहुत बड़ा एरिया ले लेता है और ultimately it looks like as a bald person, गंजापन आपका दिखना शुरू हो जाता है। इसलिए इसको जल्द से जल्द ट्रीट कर लेना बेहतर होता है। इस तरह की कंडीशन में आपके hair loss स्कैल्प से भी होते हैं, आई ब्रोज से भी होते हैं और आंखों के जो आई लैशेज होते हैं वो भी गिर जाते हैं। इसके अलावा आपके दाढ़ी के हेयर और मुस्ताश के हेयर ये भी लॉस होना शुरू हो जाते हैं। इसके अलावा चेस्ट हेयर्स गिरते हैं। So this is a very bad condition. तो चलिए इस वीडियो को बहुत ज़्यादा लंबा ना करते हुए आपको सीधे मैं लेकर के चलता हूं, ऐसे 5 मेडिसिन्स के बारे में बताने जा रहा हूं जिसको आपको इस्तेमाल करना चाहिए अगर आपकी कंडीशन कुछ ऐसी है तो। जो सबसे पहली चीज़ है वो है arsenic album. This is the one. इस मेडिसिन का इस्तेमाल करके, जो कि एक होम्योपैथिक मेडिसिन है और इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है, इसका इस्तेमाल करके आप अपने hair loss को रिवर्स कर सकते हो और इस तरह की कंडीशन से बाहर आ सकते हो। इसके अलावा जो दूसरी मेडिसिन है वो है Vinca minor. This is the one and it's a homeopathic medicine. There is no side effect for this one also. इसका भी कोई साइड इफेक्ट नहीं है, इसे भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं अगर आपकी कंडीशन ऐसी है तो। इसके अलावा जो तीसरी मेडिसिन है वो है बैराटा कार्ब और लेकोपोडियम और सिलिका।
इसका भी इस्तेमाल आप कर सकते हैं। इसे आप मिश्रण एक साथ में इसको मिक्स कर करके अपने उस अफेक्टेड एरिया पर लगाएं जहां पर आपके हेयर्स उड़ गए हैं, गिर गए हैं, निकल गए हैं, राउंड पैचेज हैं, वहां पर इसे अप्लाई करें और इसे छोड़ दें। रात भर इसको इसी तरह से रहने दें, वॉश करने की ज़रूरत नहीं है। कुछ दिनों में ये आपके कंडीशन को बेहतर बनाना शुरू कर देगा और आपके हेयर्स वापस से ग्रो होना भी शुरू हो जाएंगे। चौथी मेडिसिन है वो है fluoric acid and this is a wonderful medicine for treating the alopecia areata. Alopecia areata को ट्रीट करने के लिए एक बहुत ही बेहतर मेडिसिन ये भी है, इसका भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। जो बाल्ड पैचेस हो गए हैं, hair loss हो रहे हैं, हेयर की कंडीशन बुरी है, उसको ट्रीट करने के लिए, रिवर्स करने के लिए, हेयर की ग्रोथ और थिकनेस को बढ़ाने के लिए और नए बालों को ग्रो करने में ये आपकी मदद करती है, तो आप इसका भी फायदा उठा सकते हैं। इसके अलावा जो पांचवी मेडिसिन है वो है फॉस्फोरस। एक अच्छी मेडिसिन, Homeopathic मेडिसिन है, इसका भी कोई साइड इफेक्ट आपको नहीं होगा, तो आप इसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं अपनी इस कंडीशन से बाहर निकलने के लिए। तो ये वो पांच मेडिसिन्स हैं जो कि बहुत ही इफेक्टिव हैं और बहुत बेहतर तरीके से काम करती है। इसके अलावा एक बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है जो कि थूजा ऑक्सीडेंटेलिस है। ये मेडिसिन है जिसके बारे में मैंने वीडियो ऑलरेडी बनाया है। It's a proven medicine और 85% सक्सेस रेट इसका है, तो आप समझ सकते हो कि ये कितना बेनिफिशियल है। इसके बारे में मैंने वीडियो बनाया है, लिंक मैं ऊपर दे रहा हूं, आप इसको जाकर के देख जरूर लेना। तो आप पहले चाहें तो इसे ट्राई कर लें, थूजा ऑक्सीडेंटेलिस और Sabal serrulata, that's much much better, और पिछले 100 सालों से इसका इस्तेमाल किया जा रहा है, तो आप इसका इस्तेमाल करें पहले। अगर ये इन कंडीशन आपको नहीं फायदा देती है तो फिर आप इन 5 मेडिसिन को ट्राई कर सकते हैं। अदरवाइज मुझे नहीं लगता कि थूजा ऑक्सीडेंटेलिस और सबल सेरुलुटा जो मेडिसिन जो मैंने रिकमेंड किया है पहले इस कंडीशन से बाहर निकलने के लिए, इसको लगाने के बाद आपको इस 5 मेडिसिन की ज़रूरत शायद नहीं पड़ेगी। तो हाईली जो मैं रिकमेंड करूंगा आपको वो है थूजा ऑक्सीडेंटेलिस और Sabal serrulata medicine for treating the alopecia areata. Alopecia areata को ट्रीट करने के लिए एक बहुत ही बेहतरीन मेडिसिन ये है, तो आप इसको यूज़ पहले करें। अगर इन कंडीशन जैसा कि मैंने बताया कि 85% इसका सक्सेस रेट है, तो ये आपको ज़रूर काम करेगी। इसको इस्तेमाल करें, थोड़ा पेशेंस रख के काम करें। ऐसा नहीं कि 10 दिन 15 दिन लगाने के बाद अगर काम नहीं कर रहा है तो छोड़ दिया, ऐसा नहीं। कम से कम 1-2 पैक आप इसका इस्तेमाल कर लें। 100% मैं इस चीज़ की गारंटी दे सकता हूँ कि आपको इसको यूज़ करने के बाद जो 5 मेडिसिन मैंने अभी आपको बताया है उसकी ज़रूरत शायद नहीं पड़ेगी। तो इसको इस्तेमाल करें और अपनी कंडीशन को बेहतर बनाएं। मिलते हैं इसके साथ ही दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।